अस्सलाम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने class 6 unit number 5 की एक्सरसाइज नंबर 1 और 2 सोल्व की थी और आज हम एक्सरसाइज नंबर 3 और 4 को सोल्व करेंगे। एक्सरसाइज नंबर 3 में कह रहा है read the text to find out what the underlined words refer to in the passage. ये कह रहा है कि जो ये जो वर्ड्स हैं अंडरलाइन किए गए हैं ये कौन से नाउन से रेफ़र करते हैं, वो यहाँ पे ब्लैंक्स दी गई है उसमें लिखें। जैसा कि पहला नंबर हमारे पास सोल्व करके दिया गया है। Number 1, it is a city in Brazil. वो एक शहर है जो ब्राज़ील में है। तो ब्राज़ील में कौन सा शहर था? बेटियम। ये था, हमने रीडिंग में पढ़ लिया है। नंबर 2 है it is the world's largest food festival. वो दुनिया का बड़े में बड़ा त्यौहार है। तो वो था Brazil sabre. Brazil sabre, Brazil sabre था, S O B U R है। यहाँ पे स्पेस थोड़ी छोटी है इसलिए थोड़ी दिक्कत होगी आपको समझने में। नंबर 3 है it is on the first Tuesday in the month of July every year. वो हर साल जुलाई के महीने में मंगल के दिन मनाया जाता है। तो वो कौन सा दिन था? वो था बेक्यू, B A K A T U E, बेक्यू। ठीक है। नंबर 4 है it is cooked with rice and beans. वो राइस चावल और बीन्स मटर से बनता है। तो वो क्या था? वो था वाक्य, वाक्य ये नाउन था। और उसके बाद है number 5, it is famous for it is white beach. वो अपने सफ़ेद किनारों की वजह से मशहूर था। तो वो था Phuket, Phuket, P H U K C K E T. और नंबर 6 और लास्ट है it is also the time to visit and pay respects to elders, family members, friends and neighbours. तो इसमें जाएगा वो सोंगक्रन फेस्टिवल था, सोंगक्रन, सोंगक्रन ये फेस्टिवल था जो मनाया जाता था। तो ये एक्सरसाइज नंबर 3 कंप्लीट हो गया हमारे पास। और उसके बाद आगे देखते हैं एक्सरसाइज नंबर 4 को। एक्सरसाइज नंबर 4 में कह रहा है in pairs discuss and write 3 things about each festival in all the reading passage that makes them different from each other, follow example. ये कह रहा है कि हर फेस्टिवल का नाम लिखें और उनमें से थ्री जो है वो डिफरेंसेस लिखें उनमें। जैसा कि पहले नंबर पे है ब्राज़ील सेबर और डिफरेंस पहला है celebrate from May three to June three और डिफरेंस टू है largest food festival in the world और डिफरेंस थ्री जो है वो हमें फिल करना है। Two thousand dishes are prepared, two thousand dishes are prepared, दो हज़ार जो है वो खाने के अकसाम बनाए जाते थे, प्रिपेयर्ड, ठीक है। और उसके बाद नंबर टू पे हम लिखते हैं जो फेस्टिवल था बेक्च्यू, बेक्च्यू। डिफरेंस तो ये था कि वो सेलिब्रेट होता था ट्यूसडे पे, फर्स्ट ट्यूसडे, फर्स्ट ट्यूसडे, ठीक है। टी यू ई में लिख लेता हूँ, इसका फुल फॉर्म होगा ट्यूसडे। और दूसरा डिफरेंस था फिशिंग फेस्टिवल, फिशिंग फेस्टिवल, ठीक है, फिशिंग फेस्टिवल इसमें मनाया जाता था। और डिफरेंट थ्री में लिखेंगे fishing, F for fishing and season, fishing season. और उसके बाद नंबर लास्ट में हमारे पास फेस्टिवल था सोंगकरन, सोंगकरन। तो पहला डिफरेंस हम लिखते हैं तेरह टू पंद्रह अप्रैल, तेरह टू पंद्रह अप्रैल, अप्रैल का भी मैं शॉर्ट फॉर्म लिख लेता हूँ, अप्रैल। और दूसरा डिफरेंस था वाटर फेस्टिवल वहाँ पे मनाया जाता था, वाटर फेस्टिवल। और उसके बाद लास्ट डिफरेंस में लिखेंगे वॉशिंग होम्स, वो जो थे वो घरों को धोते थे, वॉशिंग होम्स। आगे वाले वीडियो में हम एक्सरसाइज नंबर फाइव और सिक्स सोल्व करेंगे, जो इस चैप्टर की लास्ट दो एक्सरसाइजेस होंगी।